हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों, क्लास टेंथ का हमारा electricity चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है, थ्योरी पोर्शन, उसके एनसीईआरटी इंटेस्ट क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एनसीईआरटी exercise solution. ओके, और देखिए ये हमारा है पार्ट सेवन में हमारा इंटेस्ट एक्स कंप्लीट हो चुका था और अब हम लोग कर रहे हैं, देखिए एनसीईआरटी इंटेस्ट क्वेश्चंस लिखा हुआ है ना, ये एनसीईआरटी एक्सरसाइज अब हम कर रहे हैं, ठीक है। ये है हमारा part eight. Okay, in test questions हमारे हो चुके हैं, है ना। तो हम लोग कर रहे हैं एनसीईआरटी एक्सरसाइज। देखिए इसमें हमारा question number one, question number one क्या कह रहा है, कह रहा है कि आपके पास एक वायर है और ये जो वायर है, वायर मतलब कंडक्टर है, और ये वायर जो है आप इसको क्या करिए कि इसको पांच टुकड़ों में इसको तोड़ लीजिए, ठीक है। इस वायर के फाइव पीस हमको करने हैं, तो पांच टुकड़ों में इसको तोड़ लेते हैं। देखिए ये एक पीस हो गया, ये इसका दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया और ये चौथा और ये पांचवा। तो एक दो तीन चार पाँच, है ना। इस वायर को मैंने फाइव पीस में इसको मैंने तोड़ लिया। तोड़ने के बाद क्या करना है कि अब कह रहा है अगला स्टेप कि अब आप इसको पैरेलल में अटैच कर दो। तो मैंने इन सारे इस वायर के पांच टुकड़े करके और उन टुकड़ों को मुझे पैरेलल में कंबाइंड करना है, तो मैंने इसको पैरेलल में कंबाइंड कर दिया। देखिए ये पहला वाला टुकड़ा, ठीक है, ये दूसरा वाला, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, ठीक है। वायर है तो वायर के अंदर resistance भी होगा, उसी resistance को इस तरीके से जिगजैग लाइन से मैंने यहाँ पर शो कर दिया, ठीक है। तो पांचों टुकड़े जो हैं उसको मैंने पैरेलल में जोड़ दिया, पहला टुकड़ा, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ठीक है। कंबाइंड करने के बाद अब कह रहा है कि इसको इन सारे पांच resistance को अगर मैंने इस पांचों टुकड़े को अगर हटाया तो इसकी जगह पर जो एक resistance आएगा, यानी कि equivalent resistance. Equivalent resistance का मतलब कि ये पांचों तराजू में एक तरफ है और इसी के बराबर में equivalent resistance आप एक ही रख दीजिए जो कि इसको इक्वल करता हो। तो इन पांचों को हटा करके जो मैं equivalent resistance रखती हूँ वो इस बुक में दिया हुआ है कि equivalent resistance जो है वो क्या है, वो आर डैश है, ठीक है। equivalent resistance को आर डैश बता रहा है, तो कह रहा है कि आर आर डैश है ना। देखिए equivalent resistance आर डैश हो गया और ये क्या है हमारा आर है, है ना, एक एक का, ये देखिए ये R one, R two, R three, R four, R five, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, आर है। तो कह रहा है कि आर और आर डैश का रेशियो क्या होगा, रेशियो बताइए, ठीक है। रेशियो आपसे पूछ रहा है कि आर का आर डैश जो इसका equivalent resistance होगा और जो इसका resistance होगा, उन दोनों resistance के बीच का रेशियो क्या होगा। हमको निकालना क्या है, रेशियो निकालना है, ओके। यानी कि इन resistance का, इन, इन resistance को आप आर कह रहे हैं, तो इसका equivalent resistance जो है वो है आर डैश। तो इन दोनों का आर आर डैश का रेशियो क्या है, ये रेशियो क्या है, यही चीज हमको फाइंड करना है, ओके। तो क्वेश्चन आप समझ गए।
अब आते हैं इसके सोल्यूशन पर। देखिए आर वन, आर वन यहाँ पर क्या है, are to क्या है। सबसे पहले आपको इन सारे R one, R two, R three, R four, R five की वैल्यू चाहिए। तो हमने एक, हमारे पास वायर था, बड़ा वायर, इस वायर के हमने कितने टुकड़े किए, इस वायर के हमने किए पाँच टुकड़े, ठीक है। तो देखिए हम कैसे निकालेंगे, ये पूरा वायर जो है ना, इस पूरे वायर के resistance को हम मान रहे हैं कि वो आर है, ठीक है। तो ये पूरा वायर है, जैसे पूरा एक रोटी है, है ना, तो इस पूरा एक जो बड़ा रोटी है इसको हम मान रहे हैं कि तुम आर हो, ओके। और इसके कितने हम टुकड़े कर रहे हैं, तो देखो इसके हम टुकड़े कर रहे हैं, ये वन, देखो ये वन टुकड़ा हो गया, ये दूसरा टुकड़ा हो गया, ये तीसरा टुकड़ा हो गया और ये चौथा और पांचवा, ठीक है। तो एक रोटी के हमने पाँच टुकड़े किए और जो रोटी है वो है आर, ठीक है। तो हर एक टुकड़ा क्या कहेगा कि मैं आर का ही पांचवा भाग हूँ, ठीक है। तो आर अपॉन फाइव मतलब आर को हमने पाँच भागों में डिवाइड किया है, ठीक है। तो पहला वाला जो है वो इसी आर का एक भाग है, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं इसको कि आर अपॉन फाइव, है ना। आर वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर अपॉन फाइव, आर है पूरा, है ना, उसके आपने पाँच टुकड़े किए हैं। Are to भी उसी में से है, मतलब आर है, उसके आपने क्या किए हैं, पाँच टुकड़े किए हैं। आर थ्री भी आपका वही है, आर है, उसके आपने पाँच टुकड़े किए हैं। आर फोर भी आपका वही है, आर है, उसके आपने पाँच टुकड़े किए हैं। और ये भी आर है और आर का ही पाँच टुकड़े किए गए हैं, ठीक है। तो R one, R two, R three, R four जो भी कोई भी एक पीस है तो वो पीस उस पूरे में से पाँच हमने डिवाइड किया है, तब जाकर के हमको वो मिला है वो पीस, ठीक है। एक पीस को, एक पीस आपने गेन कैसे किया, तो पूरे में फाइव का डिवाइड करके तब हमने उस पीस को गेन किया है। तो पूरे में फाइव का डिवाइड करके हमने उस एक पीस को गेन किया है। तो एक पीस जो है वो R upon five, R upon five, यानी कि हर एक पीस आर अपॉन फाइव है। तो इस तरीके से सबको हमने अगर resistance माना तो आर वन की वैल्यू आ गई R upon five, R two की वैल्यू आर थ्री, इस तरीके से ये हमको मिल गया, ठीक है। अब हमको मेन निकालना है इसका टोटल resistance. टोटल resistance यानी कि equivalent resistance. Equivalent resistance ये सब कैसे जुड़े हुए हैं बच्चों, पैरेलल में जुड़े हुए हैं। पैरेलल में अगर जुड़े हुए हैं और equivalent resistance को आर डैश से अगर हमको रिप्रेजेंट करना है तो फॉर्मूला हमारा क्या हो जाएगा, वन अपॉन आर डैश, ठीक है। One upon R dash is equal to, क्योंकि हमारा equivalent resistance क्या होता है पैरेलल में, one upon R P, R P ही तो हम लिखते हैं ना यहाँ पर, पैरेलल के लिए आर पी लिखते हैं, उसी आर पी को यहाँ पर आर डैश बोल रहा है, आप आर पी भी लिख सकते हैं। पी फॉर पैरेलल, पैरेलल के लिए resistance, one upon R P is equal to क्या हो जाएगा, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three और plus one upon R four plus one upon R five, okay. अब इसकी वैल्यू आप यहाँ पर पुट करिए, देखिए वो ये हो जाएगा one upon R P Is equal to one upon R one, है ना, one upon R one, R one की वैल्यू क्या दिया गया है, आर अपॉन फाइव, है ना, तो R upon R upon five, तो ये फाइव क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा, फाइव, अब यहाँ से ऊपर चला जाएगा, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन आर हो जाएगा ना। तो इसको अब मैं डायरेक्ट यहाँ से हटा करके आपको समझाने के बाद इसको डायरेक्ट मैं लिख रही हूँ कि इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, फाइव अपॉन आर, क्योंकि वन अपॉन आर वन है तो ये क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये हो जाएगा हमारा R upon five, R one की वैल्यू, ठीक है, sorry five upon R, R two की वैल्यू भी क्या हो जाएगी इसी तरीके से, है ना, ये five upon R two, okay, R two, R two तो हम लिखेंगे नहीं, हम तो क्या कर रहे हैं, are to की वैल्यू लिख रहे हैं ना, तो are to की वैल्यू कितनी है, आर अपॉन फाइव, तो ये क्या हो जाएगा, ये five upon R one plus R three की वैल्यू भी आप लिखेंगे, तो R three one upon R three, एक बार वापस समझ लो, one upon R three, R three की वैल्यू क्या है, आर और अपॉन फाइव, तो ये फाइव क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो फाइव अपॉन आर, ठीक है, तो ये हो गया हमारा five upon R, five upon R. तो एक बार, दो बार, तीन बार आपने लिख लिया, चार बार लिख लो इसको, ठीक है, फिर इसको आप पांच बार लिख लो, ठीक है, डन। अब देखो अब क्या होगा, इस पूरे का आप एलसीएम निकालोगे तो पूरे का एलसीएम क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आर, अगर लेना चाहो तो, नहीं तो आप डायरेक्ट पूरे सारे पांच को जोड़ दो तो ये कितने हो जाएंगे, पच्चीस हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन आर हो जाएगा। लेकिन अगर आप करना चाहें तो देखो ये क्या कितना हो जाएगा, आर वन ये ऐसे, अगर आप एलसीएम से करना चाहें तो ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये और plus five is equal to कितना हो जाएगा, twenty five upon R. Direct भी आप लिख सकते थे, है ना, ट्वेंटी फाइव अपॉन आर। तो देखिए one upon R P is equal to क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव अपॉन आर। अगर आप यहाँ पर one upon R P is equal to twenty five upon R है, ठीक है। अब इसको क्या करो, अगर आप आर अपॉन आर पी निकालें, है ना, इस आर को अगर आप यहाँ ले आते हैं आर अपॉन आर पी, तो यहाँ पर आर अपॉन आर पी, ठीक है, आर पी वन, देखो ये आर को यहाँ ले जाओ, ठीक है, तो इस आर को हम यहाँ ले जाएंगे तो ये वन यहाँ आ जाएगा, इस वन के यहाँ आने का कोई मतलब नहीं है, ये तो ट्वेंटी फाइव ही रहेगा, तो ये वैल्यू क्या आ जा रही है ट्वेंटी फाइव, यानी कि आर और देखो ये अगर ट्वेंटी फाइव आ गया और आप इस वन को भी चलो यहाँ लिख ही दो, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा twenty five, twenty five upon one, ठीक है। तो यहाँ पर रेशियो आपको मिल गया, ये आर डैश, यही तो पूछा था ना कि रेशियो क्या होगा, तो आर और आर पी में या आर और आर डैश में, जैसा कि क्वेश्चन में दे रखा था, क्वेश्चन में दे रखा था आर और आर डैश का रेशियो बताइए, ठीक है, तो आर और आर डैश का रेशियो आपको क्या मिल रहा है, one, one ratio twenty five, ठीक है। देखिए आर क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव और आर डैश क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। तो यहाँ पर रेशियो आपको क्या मिलेगा, आंसर में आपको दे रखा है ट्वेंटी फाइव, ठीक है।
तो आपका रेशियो क्या हो जाएगा ये आर अपॉन आर डैश, है ना, R upon R dash is equal to twenty five. Twenty five upon में वन लिखो या मत लिखो, कोई मतलब नहीं है। तो ये कितना आ रहा है, दोनों का रेशियो, दोनों का रेशियो अगर हम निकाल रहे हैं तो दोनों का रेशियो कितना आ रहा है, ट्वेंटी फाइव आ रहा है। अब देखिए इसमें आपके चार ऑप्शन दे रखे थे, पहला दिया है one upon twenty five, one upon twenty five तो आया नहीं है, है ना, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव तो वन अपॉन ट्वेंटी फाइव तो ये देखिए ये यहाँ पर एक मिनट, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव तो ये आया नहीं है ना, क्योंकि ये क्या है वन अपॉन ट्वेंटी फाइव तो आएगा नहीं, है ना, ये क्या आएगा ट्वेंटी फाइव आ रहा है आंसर। तो पहला वाला तो आपका होगा नहीं, दूसरा वाला कह रहा है वन अपॉन फाइव, वो भी आंसर नहीं होगा। तीसरा सी ऑप्शन जो दे रखा है वो फाइव दे रखा है, वो भी नहीं है। और जो फोर्थ वाला ऑप्शन दे रखा है ये ट्वेंटी फाइव दे रखा है, यानी कि इसमें आंसर आपका सही होगा कौन सा, डी वाला आंसर, ठीक है। तो इसमें आंसर जो सही है वो ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इसमें करेक्ट होगा, ठीक है। आई थिंक आप लोग को ये बात समझ में आ गई है। आप अगर नोट करना चाहें तो इसको एक बार नोट कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर आर और आर डैश का रेशियो निकालना था, ठीक है। रेशियो निकालने के लिए आर अपॉन आर डैश, ये देखिए इसका रेशियो, ये रेशियो में ही है, है ना। तो इसको अगर आप लिखना चाहें तो R is equal to R dash लिखेंगे, ये रेशियो में आ जाएगा। तो ये यहाँ पर रेशियो इसका निकालना था, ये रेशियो आ गया ट्वेंटी फाइव, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, जो हमारा क्वेश्चन सेकेंड है। क्वेश्चन सेकेंड क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है, does not represent electrical power, ठीक है। कुछ आपको चार ऑप्शन दे रखा है, कह रहा है इसमें से कौन सा इलेक्ट्रिकल पावर को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, I square R, I R square, V I V square upon R. इन चार फॉर्मूले में से कौन सा फॉर्मूला इलेक्ट्रिकल पावर का फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। तो देखिए अब इलेक्ट्रिकल पावर के फॉर्मूले से स्टार्ट करो। तो देखिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, power P is equal to होता है डब्ल्यू अपॉन टी, ठीक है। पावर क्या है कि आप कितने समय में कितना काम करते हैं वही कहलाता है पावर, ठीक है। कितने समय में कितना आप इलेक्ट्रिक एनर्जी को कंज्यूम करते हैं वही होता है पावर, ठीक है। तो जितनी आप एनर्जी लेंगे, है ना, मतलब देखो एक वायर है, ध्यान से समझिए इसको, इसको क्वेश्चन को पहले आप ध्यान से समझिए। कह रहा है कि एक ये वायर है, ठीक है, इस वायर से मान लो कि एक ये कोई एक इलेक्ट्रिक एप्लियंसेस लगा हुआ है, दूसरा ये कोई इलेक्ट्रिक एप्लियंसेस लगा हुआ है, ठीक है, दोनों ही इलेक्ट्रिक डिवाइस है, है ना। अब यहाँ से इस वायर से, ये वायर कनेक्टेड है, पूरा सर्किट है, अब ये इसमें से कितनी ए, ए, कितना एनर्जी ले रहा है और काम कर रहा है उसी दिए हुए समय में। अगर मैं दिया हुआ समय, समय अगर इनको दे देती हूँ कि एक सेकंड, एक सेकंड में तुम कितनी एनर्जी इसमें से लेते हो, कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी तुम ले रहे हो और एक सेकंड में कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी तुम ले रहे हो, तो जो एक सेकंड में ज़्यादा इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम करेगा इस सर्किट से, सर्किट में आपने दो मशीनें लगा रखी हैं, एक मशीन ज़्यादा ले रहा है, ज़्यादा पावर का है, ठीक है, तो एक मशीन क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी ज़्यादा ले रहा है। तो अगर ये ज़्यादा एनर्जी ले रहा है और ये कम एनर्जी ले रहा है उसी दिए हुए समय में एक सेकंड में ही, तो हम कहेंगे कि इसका पावर ज़्यादा है, हम कहेंगे इसका पावर ज़्यादा है और इसका पावर कम है, ठीक है। जो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रिकल एनर्जी लेता है वो उतना ही ज़्यादा उस एनर्जी को लेकर के वो रखेगा नहीं, उस एनर्जी को लेकर के वो वर्क करके देगा, ठीक है। तो देखिए इसीलिए हम कहते हैं कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी जितना एनर्जी लिया उसने उतना काम किया, यानी कि एनर्जी और वर्क डन दोनों ही बराबर ही हैं। चाहे आप इसी को P is equal to W upon T कहो या इसी को आप P is equal to E upon T कहो, क्योंकि जितना एनर्जी लेगा उतना ही तो काम करेगा, है ना। तो E is equal to W upon T या E is equal, P is equal to W upon T या P is equal to E upon T, दोनों एक ही बात होगी। ओके, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखिए अब हम करते हैं क्या कि हमको कह रहा है कि इसमें से कौन सा फॉर्मूला पावर का नहीं है। तो देखो एक फॉर्मूला तो हमारे पास ये है ही, हम जानते ही हैं कि P is equal to W upon T। काम कौन जितना ज़्यादा काम कर रहा है या जितना ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम कर रहा है वही होता है उसका पावर। तो P is equal to होता है W upon T, okay, ठीक है। अगर मैं W की वैल्यू निकालती हूँ तो W is equal to क्या हो जाएगा, P और T, ठीक है ना। तो मैं इस W को E भी लिख सकती हूँ, तो E is equal to W और W और E दोनों की वैल्यू क्या होगी, P multiply by T, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर मैंने समझाया कि जितनी एनर्जी लेगा उतना ही वो काम करके दिखाएगा। इस फॉर्मूले के हिसाब से ई, ई और या W है ना, दोनों ही एक ही चीज़ है, is equal to P T, ठीक है। अब हम रखेंगे यहाँ पर W की value, W is equal to क्या होता है, वी आई टी होता है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, P की वैल्यू रख सकते हैं, P is equal to, देखो P is equal to W को यहाँ से हटाओ, अब पहला मैं हटा रही हूँ, W को हटा रही हूँ, W को वो हटा करके उसकी जगह पे रख रही हूँ वी आई टी। तो यहाँ पर W को हटा करके इसको रिप्लेस करके और इसकी वैल्यू थोड़ा सा इसको ओपन कर रहे हैं, ओपन कर रहे हैं ना, तो W को उसके अंदर जूम करके देखिए तो W आपको नहीं दिखाई देगा, W के जगह पर आपको वी आई टी दिखाई देगा। तो हम W को हटा रहे हैं, उसके जगह पर उसको जो जूम किया है हमने ना, तो जूम करके जो वी आई टी आया है उसको हमने रख दिया और अपॉन में टी यहाँ पर तो था ही, ठीक है। इस टी से ये टी कैंसिल हो जाएगा, तो P is equal to हमको क्या मिल जाएगा, वी और आई मिल जाएगा। तो ये हमको दूसरा फॉर्मूला मिल गया, ठीक है। फर्स्ट फॉर्मूला, मेन फॉर्मूला तो हमारा डेफिनेशन से ये बनता है, तो ये हमारा मेन फॉर्मूला हो गया डेफिनेशन से। और दूसरा फॉर्मूला हमने ये कर लिया, कैसे किया हमने ये, ये हमने इस W को, इस W को हमने जूम किया तो W के जहाँ पर हमको वी आई टी दिखाई दिया, बस उसको वी आई टी को पुट किया और इस तरीके से हमको मिल गया सेकेंड फॉर्मूला, ठीक है। अब आप क्या करिए, अब इस सेकेंड फॉर्मूले में हम्म, अब हमको क्या करना है कि V को जूम करना है, ठीक है। अब जरा एक बार V को जूम करके देखो और एक बार I को जूम करके देखो, दोनों को हम बारी बारी से जूम करेंगे। तो इस V को अगर हम जूम करके देखते हैं तो हमको क्या दिखाई देगा, हमको मिलता है P is equal to V is equal to I R, ohm's law आपने पढ़ा है, तो हम यहाँ पर V की जगह पे क्या रख सकते हैं, हम रख सकते हैं I R. तो V की जगह पे अगर आप रख देते हैं यहाँ पर I और R, और ऑलरेडी यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय I तो है ही, ठीक है ना, मल्टीप्लाई बाय I तो है ही, तो ये दोनों I मिलकर के क्या हो जाएंगे, आई स्क्वायर हो जाएंगे। तो ये P is equal to क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर और आर, ठीक है। ये आपको मिल गया, देखिए ये हमको मिला है कौन सा फॉर्मूला, ये हमारा हो गया फॉर्मूला नंबर थर्ड, ठीक है। मेन फॉर्मूले से हमने ये हो गया फॉर्मूला नंबर थर्ड, पहला वाला मेन फॉर्मूला, दूसरा ये और ये तीसरा। अब हम क्या करेंगे कि इस आई को अब एक बार जूम करके देख लेते हैं। वी को आपने जूम करके देखा ना, तो आई को भी जूम करके देखो। तो एक बार हम क्या करते हैं, अब आई को जूम करते हैं। जब हम आई को जूम करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या है, P is equal to, है ना, ये आई को जरा देखो जूम करके, इसी फॉर्मूले से I is equal to क्या होगा, V upon R होगा कि नहीं। I को यहीं रखो, R को इधर ले आओ, तो क्या हो जाएगा, I is equal to V upon R। उसी V upon R को, I को जब जूम करते हैं तो हमको I नहीं दिखाई देता, बल्कि उसकी जगह पर V upon R दिखाई देता है। और यहाँ पर I square था तो V upon R का यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर मल्टीप्लाई बाई R ये दे रखा है। ओके, इसको अगर आप ओपन करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, V upon R, ठीक है, multiply by V upon R और मल्टीप्लाई बाय आर। ओके, समझ में आ रहा है। अब इस आर से ये आर कैंसिल हो जाएगा, तो बचा आपका क्या, we square upon are, ठीक है। तो हमको एक और यहाँ पर फॉर्मूला मिला, वो फॉर्मूला क्या है कि P is equal to, P is equal to V square upon R, V square upon R, ठीक है। ये हमको एक और फॉर्मूला मिल गया, किसका, पावर का ही। और हमने ज़्यादा कुछ नहीं किया है, सिर्फ बारी बारी से जूम किया है। एक बार हमने W को जूम किया, एक बार हमने वी को जूम किया, एक बार हमने I को जूम किया, और इस तरीके से हमको मिल गया फॉर्मूला नंबर फोर, ठीक है। तो पावर के ये चार फॉर्मूले अब आपके सामने हैं। अब इसने भी चार फॉर्मूले दिया है, ठीक है, इसने भी चार फॉर्मूले दे रखे हैं और कह रहा है कि कौन सा फॉर्मूला इसमें पावर का नहीं है, है ना, कौन सा नहीं है। तो देखो क्या आपको अब इन चारों को आप टैली करा लो। देखो वी आई कहीं है क्या फॉर्मूला, देखो P is equal to V I हमारा तो आया था, यहाँ पर भी P is equal, यहाँ पर देखो वी आई दे रखा है, P is equal to V I है ना, एक ये दे रखा है, यानी कि ये तो फॉर्मूला है, ठीक है, सी वाला तो है। ए वाला देखो, ए क्या दिया है, आई स्क्वायर आर है ना, क्या हमारा कहीं आया है आई स्क्वायर आर, ये आया है। थर्ड वाला फॉर्मूला आई स्क्वायर आर, यानी कि पहला वाला भी है, ठीक है। बी वाला देखो I R square, क्या कहीं भी हमारा फर्स्ट फॉर्मूला हमारा ये है, ये हमारा सेकंड फॉर्मूला, ये हमारा थर्ड फॉर्मूला, फोर्थ फॉर्मूला, कहीं भी हमको I R square मिला है क्या, नहीं मिला है, ठीक है। और ये वाला फॉर्मूला तो हमको मिला ही है, वी आई, वी आई कहाँ मिला है हमको, फॉर्मूला नंबर दो, फॉर्मूला नंबर दो हमारा ये है। देखो ये हमने जो किया है ये फॉर्मूला नंबर हमारा दो रहा, आई स्क्वायर आर हमको मिला था फॉर्मूला नंबर तीन में मिला था, ठीक है। और वी स्क्वायर अपॉन आर, ये हमको मिला था फॉर्मूला नंबर चार में। ये हमको कहीं मिला क्या? कहीं भी मिला क्या? नहीं मिला, यानी कि हमारा आंसर ये होगा, ठीक है, कि ये पी का फॉर्मूला, पावर का फॉर्मूला ये नहीं होता है, ठीक है, I R square formula power का नहीं होता है। ओके डन। तो बच्चों इस तरीके से ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। देखिए question number three, question number three क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक हमारे पास आ, क्या दिया हुआ है इसमें, बल्ब ही दे रखा है क्या? एक बार मैं देखूं जरा क्वेश्चंस को। देखो क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि एन electric bulb, हाँ एक electric bulb है जो कि टू ट्वेंटी volt का उसको पोटेंशियल दिया जा रहा है और जो बल्ब है वो हंड्रेड what का है, ठीक है। अगर आपने कह रहा है कि when it is operated on one ten potential, ठीक है, potential difference पहले दो सौ बीस था, अगर potential difference को आपने आधा कर दिया, एक सौ दस potential difference अगर आपने कर दिया, ठीक है, जैसे पहले आपने एक सेल लगाया था, अब आपने पहले आपने दो सेल लगाया था, फिर आपने एक ही सेल लगा लिया, ठीक है, तो आपने potential difference को आधा कर दिया है, तो इसका पहले इसका पावर जो था वो हंड्रेड what का था, आपने potential difference जब कम कर दिया तो अब जो बल्ब है उसका पावर क्या होगा, ठीक है, हमको पावर बताना है कि अब उसका पावर क्या होगा। ओके, बात समझ में आ गया। सबसे पहली बात ये मीनिंग ऑफ हंड्रेड what, hundred watt का मतलब आप समझ रहे हैं कि क्या कहना चाह रहा है, हंड्रेड what means क्या होता है। जस्ट वेट बेटा एक सेकेंड, मैं ना एक बार अपने मोबाइल को साइलेंट पे डाल दूं, बस एक मिनट। हाँ, क्या आप मीनिंग ऑफ हंड्रेड what समझ रहे हैं? हंड्रेड what का मतलब क्या हुआ कि इस सर्किट से, है ना, इस सर्किट से ये जो हमारा बल्ब है वो एक सेकंड में हंड्रेड जूल की एनर्जी को कंज्यूम कर रहा है। अभी मैंने बताया ना आपको यहाँ पर वही वाली बात है। पावर का मतलब क्या होता है कि काम करके देगा, ठीक है, काम करके देगा, पावर है उसका पावर हंड्रेड what का है, तो इसका मतलब कि काम करने के लिए उसको एनर्जी चाहिए। पावर आपने अगर उसको हंड्रेड what they रखा है तो इसका मतलब हंड्रेड जूल की एनर्जी को पहले खाएगा, है ना, तो एक सेकंड में वो हंड्रेड जूल की एनर्जी को खा रहा है और तब वो हंड्रेड what का काम करके आपको देगा, ठीक है ना, तब ये बल्ब जलेगा। तो अगर किसी भी इंस्ट्रूमेंट पर, इलेक्ट्रिकल डिवाइस पर उसका वॉट लिखा हुआ है कि वो इतने वॉट का है, तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यही हुआ इतने वॉट का है मीन्स कि वो इतनी एनर्जी एक सेकंड में कंज्यूम करके ही काम करेगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब देखिए resistance, इस वायर में अगर हम देखें, है ना, इस सर्किट में, तो आपने पोटेंशियल चेंज किया, पावर देखो पोटेंशियल पहले इतना था, फिर पोटेंशियल आपने चेंज कर दिया, जब पोटेंशियल इतना था तो पावर इतना था, पोटेंशियल आपने चेंज कर दिया तो पावर कितना होगा ये आपको बताना है। लेकिन कहीं भी आपने क्या इसमें resistance चेंज किया? नहीं, वायर तो अभी भी हमारा वही है, ठीक है, आपको सिर्फ बल्ब का पावर बताना है कि बल्ब का पावर चेंज हो जाएगा। अब बल्ब कितने पावर का आप लगाएँगे अगर आपने पोटेंशियल यहाँ पर चेंज कर दिया, potential difference को आधा कर दिया है तो कितने वॉट का बल्ब अब आप यहाँ पर लगाएँगे, ठीक है। लेकिन वायर हमारा वही है, जब हमारा वायर वही है तो resistance हमारा वही होगा, यानी कि resistance यहाँ पर क्या होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो अब देखिए हमको फाइंड क्या करना है, resistance हमारा कांस्टेंट है, हमको पावर फाइंड करना है और वी हमको दे रखा है, यानी कि कुल मिलाकर के अगर हम देखें तो हमारे पास तीन चीजें हैं, है ना। वो तीन चीजें क्या हैं, पी है हमारे पास, ठीक है, वी है हमारे पास, और हमारे पास क्या है, हमारे पास पी, वी और आर, है ना। तीन बातों पर जिक्र हो रही है, ओके। resistance तो कांस्टेंट ही है, वी को चेंज करना है तो पावर आपको बताना है, यानी कि कुल मिलाकर के गोल गोल घूम रहे हैं हम किस पर, पी पर, वी पर और आर पर। तो अब आप पावर के उस फॉर्मूले को इस्तेमाल करिए जहाँ पर आपको वी, ये तीनों पी, वी और आर तीनों ही मिलते हैं। तो क्या पहले वाले फॉर्मूले में ये मिल रहे हैं? बिल्कुल नहीं। दूसरे वाले में आया जा रहा है, नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। तीसरे वाले में देखो आया जा रहा है, नहीं मिल रहे हैं। चौथे वाले फॉर्मूले में देखो तो आपको वी मिल रहा है, आर मिल रहा है, पी मिल रहा है, ठीक है। तो क्यों ना हम यही फटाक से ये फॉर्मूला इस्तेमाल करें। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे P is equal to V square upon R, ठीक है, क्योंकि आर हमारा क्या है, आर तो कांस्टेंट है। अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, P is equal to V square, ठीक है। पोटेंशियल आपको 110 पोटेंशियल में आपको पावर बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर पोटेंशियल कितना आपने ले लिया, 110 पोटेंशियल ले लिया, इसका स्क्वायर लिया है तो इसका मतलब कि 110 मल्टीप्लाई बाई 110, ठीक है। दो बार आपने इसको मल्टीप्लाई करेंगे, resistance इसका क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। कांस्टेंट resistance तो है, बट resistance है कितना, कितना resistance है वो आपको फाइंड करना पड़ेगा, है ना। resistance कितना है वो आपको फाइंड करना पड़ेगा। वो resistance निकालने के लिए आप पहला वाला इस्तेमाल कर लो, ठीक है, फर्स्ट वाला आपने इस्तेमाल करके निकाल सकते हैं। तो देखो resistance निकालने के लिए आर अगर हम अब इसको यहीं छोड़ते हैं, ठीक है, इसको यहीं छोड़ते हैं और बाकी हम क्लियर करते हैं इधर, ठीक है। देखो resistance को अब आप निकालने के लिए क्या करेंगे, उसी फॉर्मूले को इस्तेमाल करेंगे वापस से, ठीक है। resistance निकालने के लिए हम इसी फॉर्मूले को इस्तेमाल करेंगे और देखो वहां से हम resistance अगर निकालते हैं तो हमारा आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर यहाँ चला जाएगा और पी यहाँ चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ हमारा वी स्क्वायर अपॉन पी, ठीक है। यहाँ पर वैल्यू रखते हैं, ठीक है। तो वी स्क्वायर आपको आर फाइंड करना है, वी और पी की वैल्यू आपको दे रखी है। वी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 220, और 220 पर पावर कितना है, 100, ठीक है। तो यहाँ हमारा हो जाएगा 220 और मल्टीप्लाई बाय 220 क्योंकि स्क्वायर है, और अपॉन पावर कितना है, 100, ठीक है। ये हो गया हमारा 100। इससे इसको हमने कैंसिल किया, इससे इसको हमने कैंसिल किया, तो r is equal to हमको कितना मिल गया, 22 मल्टीप्लाई बाय 22, ठीक है। ये आर की वैल्यू मिल गई। जो आर की वैल्यू मिली है बस उसको अब यहाँ पर आप पुट कर दो, ठीक है। तो आर की वैल्यू आपको कितनी मिल गई है, 22 मल्टीप्लाई बाय 22, ओके। अब देखो इसको आप कैंसिल करिए, इसको काट करके देख लो, एक बार कैलकुलेट कर लो, इसको कैलकुलेशन में डायरेक्ट देख लेती हूँ, है 110 एक सौ दस और मल्टीप्लाई बाय एक सौ दस, है ना, कितना आ रहा है? एक सौ दस मल्टीप्लाई बाई एक सौ दस, ये आ गया आपका इज इक्वल टू, ये आ गया हमारा one two one double zero और अपॉन डिवाइड करना है हमको, डिवाइड किसे करना है, twenty two multiply by twenty two, ये तो आपको पता ही है, है ना, स्क्वायर फोर एट फोर, ये इज इक्वल टू कितना हो जाएगा हमारा, देखिए ये हो जाएगा हमारा one two one double zero divide by four eight four, ये आ गया आंसर हमारा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये पावर की वैल्यू आ जाएगी हमारी कितनी, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और पावर, पावर है बच्चों तो ये किस में रहेगा, वॉट में, है ना। तो यूनिट लिखना बिल्कुल भी हमको भूलना नहीं है। तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव वॉट, ओके। तो पूछ रहा है कि अगर आपने पहले आपका था 220 वोल्ट potential difference था, तब पावर आपका 100 था, तो आपने यहाँ पर पोटेंशियल को आधा कर दिया तो पावर आपका कितना हो जाएगा, पा-, पावर आपका वन फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। आप देख रहे हैं 25 हो गया है ना, 25 वॉट हो गया, और वहाँ पर कितना है, 100 वॉट है, यानी कि कितना हो गया, वन फोर्थ हो गया ये, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों हमने ये निकाल लिया आंसर। अब ये हो गया twenty four, twenty five watt, okay done. तो बच्चों इसमें देखो question number one, question number two, question number three है, तो ये एमसीक्यू है ना। अब इसमें ऑप्शन कौन सा वाला सही है, इसमें पहला दिया है हंड्रेड वॉट, दूसरा दिया है सेवेंटी फाइव, तीसरा दिया है फिफ्टी वॉट और चौथा दिया है ट्वेंटी फाइव। तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर फोर है ना, मतलब ऑप्शन नंबर डी, ये आपको ट्वेंटी फाइव वॉट दिया था, ये वाला आंसर सही होगा। लेकिन तीनों ही क्वेश्चन क्या है ना, थ्योरिकल नहीं है, न्यूमेरिकल है, इस वजह से यहाँ पर टाइम लगा। तो बच्चों आज की वीडियो में हमने ये तीन क्वेश्चन कर लिए, आगे करेंगे हम इसको कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही बच्चों, स्टडी करते रहिए। Okay, have nice day.